कि मिश्राजी जिस तरीके से महा मुकाबला लगातार जारी है, मतदान किया जा रहा है और समीकरन क्या कुछ बन रहे हैं उप्चुनाव कुलीकार उत्तर प्रदेश में आत्पे मुताबिक क्या कुछ अजबार नतीजे आ सकते हैं मैं देखें, यहां पे दो फैक्टर काम करते हैं, जैसे 2014 में तो लहर थी, तो दोनों जबाई ये लोग जीत गए थे गोरतपुर में मैं बोल सकता हूँ कि बीजेपी के लिए अच्छे परिणाम रहेंगे क्योंकि महंत अवैदिनाथ के बाद से लगातार जो वहां पे वोटर हैं, वो उनकी अपनी योगिनाथ जी की या महंत अवैदिनाथ जी की अपनी हार्ड पोर अर्ण वोटर है, उनका अपना बेस वहां पे बना है, अगर वो निर्दली भी लड़ेंगे तो जीच जाएंगे, फूलपूर की सीट का अगर आप देखेंगे तो बीजेपी यहां पे कभी भी नहीं थी, समाजवादी पार्टी थी, उसके पहले जो है, कॉंग्रेस वहां करती थी, और फूलपू यहां पर जो कुछ भी नतीचे आएं दोनों ही सीचो पर क्या इस गटबंधन को आगे तक के लिए लिजाया जाएगा, यानि कि 2019 के लिए गटबंधन काम आएगा? गटबंधन के सिवा और कोई रास्ता नहीं होगा, क्योंकि छेत्री पार्टियां इकनी कमजोर हो चुकी है, भाश्पा में बीरे बीरो उनको इतना कमजोर कर लिया, 2014 में देखिये, एक दो सीट या सीट ही नहीं है, पूरे स्टेक में ये हालत है, तो कैसे भी करके अपने अस्तित को बचाने के लिए इनके पाफ जो एक विकल्फ है, वो एक गटबंधन का है, और इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसे ऐसे लोग आपस में मिल जा कि जो भारतिय जरनता पार्टी है, जो उस पार्टी की लहर, ये कही ना कई डर और सहज की भावना विपक्षियों के दिल में पैदा कर देती है, कि यहां पर धुर विरोधी भी आपस में मिल जाते हैं? पर्मानेंट वे पे कोई भी मित्र या दुश्मन नहीं होती है, जो बात आपने ये बोली कि बीजेपी का, डेफिनेटली बीजेपी ने दोजार चौदा से लेके उसके बाद बहुत ही स्टिक वे में काम किया है, और ये कि दोजार चौदा में ही मैंने बहुत सारे समाचा पत्रों के माध्यम से लिखा था कि अब जो लाई हो रही है, ये अस्तित्व बचाने की लड़ाई है, जो जीतेगा और जो हारेगा उसका अस्तित्व ही मिटता चला जाएगा, और यही हो रहा है, और यही रीजन है कि दोजार उन्निस के लिए अभी से जो है सारे जितने सब लोगों ने अपना अपना ग्रुप बनाना शुरू कर दिया है, जी, बहुत शुक्री आए कि मिश्टा जी आपका हिंदी खबर से बातशीत करने के लिए